ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः। आज के वीडियो में हम NRI, ARMY, साथ ही senior citizen, physically challenged, medical condition और INFANTS darshan यानी एक साल से छोटे बच्चों के लिए किस प्रकार की सुविधाएँ संस्थान दे रहा है और कैसे टिकट्स को लिया जाता है, इसके बारे में पूरी जानकारी इस वीडियो में देने वाले हैं। तो पूरी वीडियो को जरूर देखें और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। सबसे पहले जानते हैं कि NRI के लिए क्या सुविधाएँ संस्थान देती है तिरुमला में। NRI के लिए बहुत ही अच्छी सुविधा संस्थान देती है। जो भी NRI 30 दिन के अंदर अंदर यानी जब से अराइव करते हैं वे इंडिया, तब से अगर 30 दिन के अंदर अंदर अराइवल स्टैंप साथ ही वीजा डॉक्यूमेंट्स, पासपोर्ट के साथ डायरेक्टली तिरुमला आ सकते हैं और वहां तिरुमला में सुपथम एंट्री के द्वारा अंदर जाके एटीसी सर्कल से डायरेक्टली अंदर जा सकते हैं और 300 के टिकट्स ले सकते हैं। आपको बस एक फॉर्म भरना है जिसमें आपको पूरी फैमिली की डिटेल्स, अगर आप फैमिली के साथ आ रहे हैं या सिंगल, अगर आप सिंगल आ रहे हैं तो आपके पूरे डिटेल्स यानी वीज़ा डिटेल्स, पासपोर्ट डिटेल्स और साथ ही आपको अराइवल स्टैंपिंग भी दिखाना पड़ता है, जिससे कि ये पता चले कि आपको मिनिमम 30 डेज हुआ है इंडिया आकर। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्राइटेरिया है जिसे NRIs को याद रखना है। आपके पूरे डिटेल्स यानी एड्रेस, वीज़ा, पासपोर्ट आपके और आपके फैमिली मेंबर्स के एक फॉर्म में भरना पड़ता है और उसके बाद 300 रुपए के टिकट एक एक पर्सन का आपको लेना पड़ता है। बहुत ही आसानी से दर्शन हो जाता है, लगभग 1-2 घंटे में आपको आसानी से दर्शन हो जाते हैं। आपको ज्यादा भीड़ का सामना करने की कोई भी जरूरत नहीं है। यहाँ ये बहुत बड़ी फैसिलिटी है क्योंकि आपको ऑनलाइन में बुकिंग करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। आप डायरेक्टली तिरुमला आ सकते हैं। आप इन सारे डिटेल्स को दिखाकर तिरुमला में सुबदम एंट्री के थ्रू एटीसी सर्कल से आप ये स्पेशल 300 लाइन के लाइन में लगकर भगवान के दर्शन कर सकते हैं। इसी प्रकार ARMY जो भी लोग सर्विस में हैं वे भी अपने पूरे आईडी कार्ड्स के साथ, साथ ही अपने फैमिली मेंबर्स के आईडी कार्ड्स के साथ और डिपेंडेंट डॉक्यूमेंट्स जिससे कि ये प्रूव होता है कि ये सारे मेंबर्स हमारे फैमिली मेंबर्स हैं, तो उन सारे लोगों के लिए भी यही प्रोसीजर है। उन्हें भी फॉर्म फिलअप करना पड़ता है, सारे डिटेल्स को आपको देना पड़ता है और 300 रुपए के टिकट एक एक पर्सन को लेकर डायरेक्टली आप एटीसी सर्कल से स्पेशल एंट्री 300 दर्शन लाइन में लग सकते हैं और लगभग 1-2 घंटे में दर्शन प्राप्त कर सकते हैं। आपको भी ऑनलाइन में बुकिंग कराने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। याद रहे, रिटायर्ड ARMY पर्सनल के लिए ये सुविधा नहीं है, सिर्फ सर्विस में जो लोग हैं उनके लिए ही ये सुविधा संस्थान द्वारा उपलब्ध है। है। अब चलते हैं INFANTS darshan यानी एक साल से छोटे बच्चों के लिए क्या फैसिलिटी संस्थान देती है। एक साल से छोटे बच्चों के लिए और उनके माता-पिता, साथ ही उस छोटे बच्चे के भाई-बहन सभी डायरेक्टली सुबदम एंट्री से बिना कोई ऑनलाइन बुकिंग के दर्शन प्राप्त कर सकते हैं। उन्हें सिर्फ अपने आईडी कार्ड्स को लेके आना है और एक साल के छोटे बच्चों का बर्थ सर्टिफिकेट, अगर बर्थ सर्टिफिकेट नहीं है तो डिस्चार्ज समरी को लेकर आए और बाकी सारे लोगों के आईडी कार्ड्स को लेकर आए और डायरेक्टली सुपथम एंट्री जो मंदिर के लेफ्ट साइड में है वहाँ से आप डायरेक्टली एंटर हो सकते हैं। आपको कोई भी टिकट लेने की जरूरत नहीं है, यानी आपको 300 के भी टिकट लेने की जरूरत नहीं है। आप सभी के लिए दर्शन फ्री है, यानी माता पिता, छोटे बच्चे और छोटे बच्चे के अगर भाई बहन हैं तो वे सभी डायरेक्टली जा सकते हैं अपने आईडी कार्ड्स को, बर्थ सर्टिफिकेट को और या डिस्चार्ज समरी को TTD अधिकारियों को दिखाकर डायरेक्टली एंटर हो सकते हैं। याद रहे, सुपथम एंट्री अगर मंदिर के एकदम सामने आप खड़े हैं तो लेफ्ट साइड में आपको सुपथम एंट्री दिखाई देगी, या किसी से भी अगर आप पूछे तो वे आसानी से आपको डायरेक्शन बता देंगे। इसी प्रकार 12 साल से छोटे बच्चों के लिए भी कोई भी टिकट की आवश्यकता नहीं है। आप किसी भी दर्शन, चाहे वो ऑनलाइन हो या ऑफलाइन में अगर आप दर्शन टिकट ले रहे हैं तो 12 साल से छोटे बच्चों के लिए कोई भी टिकट की आवश्यकता नहीं है। सिर्फ आईडी कार्ड जिससे कि ये प्रूव हो कि ये 12 साल से छोटे बच्चे हैं, अपने साथ जरूर कैरी करें। अब चलते हैं सीनियर सिटीजन, PHYSICALLY CHALLENGED और मेडिकल कंडीशन वाले भक्तों के लिए क्या फैसिलिटी संस्थान द्वारा प्रोवाइड की जाती है। इन तीनों लोगों के लिए सबसे पहले जानते हैं सीनियर सिटीजन का क्राइटेरिया क्या है। सीनियर सिटीजन यानी 65 इयर्स एंड अबव। तिरुमला में सीनियर सिटीजन का मतलब है 65 इयर्स एंड अबव। वे ही सीनियर सिटीजन के कोटा में आते हैं और उन्हें ऑनलाइन में ही टिकट को बुक करना पड़ता है। ये टिकट्स जो ऑनलाइन में बुक किए जाते हैं वो बिल्कुल फ्री होते हैं और हर महीने इसे रिलीज किया जाता है। तो हमेशा सीनियर सिटीजन, PHYSICALLY CHALLENGED और मेडिकल कंडीशन वाले भक्तों के लिए अपडेट को फॉलो करना बहुत जरूरी है, क्योंकि सिर्फ ऑनलाइन में ही ये टिकट्स उपलब्ध हैं, ऑफलाइन में ये टिकट्स उपलब्ध नहीं है। सीनियर सिटीजन को ऑनलाइन में बुकिंग करते समय उनके आईडी प्रूफ्स को सबमिट करना पड़ता है। साथ ही एक सहायक यानी एक अटेंडर को भी ले जाने की अनुमति है, जहां पर वे हस्बैंड है तो वाइफ, वाइफ है तो हस्बैंड को लेकर जा सकते हैं। साथ ही 12 साल से छोटे पोता या पोती को भी लेके जा सकते हैं, क्योंकि 12 साल से छोटे बच्चों के कोई भी दर्शन टिकट्स नहीं है। अटेंडर के भी टिकट को ऑनलाइन में सीनियर सिटीजन के टिकट के साथ ही बुक किया जा सकता है। अब चलते हैं PHYSICALLY CHALLENGED वाले भक्तों के लिए क्या सुविधा प्राप्त है। इनके लिए भी फ्री टिकट है और सीनियर सिटीजन के साथ साथ PHYSICALLY CHALLENGED और मेडिकल कंडीशन वाले भक्तों के कोटा को भी रिलीज किया जाता है। यहाँ पर डिसेबिलिटी सर्टिफिकेट को अपलोड करना पड़ता है ऑनलाइन, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट द्वारा दिया गया हो या सेंट्रल गवर्नमेंट द्वारा दिया गया हो, उस सर्टिफिकेट को अपलोड करना पड़ता है अपने आईडी कार्ड के साथ। साथ ही एक अटेंडर को भी ले जाने की अनुमति है। यहाँ पर PHYSICALLY CHALLENGED वाले भक्तों के लिए कोई भी अटेंडर आ सकता है, उनके लिए कोई भी रिस्ट्रिक्शन नहीं है, तो उनका भी टिकट आप साथ ही ऑनलाइन में बुक करा सकते हैं। मेडिकल कंडीशन यानी जो भक्त heart diseases, critical surgeries, asthma, इस तरह के कुछ मेडिकल कंडीशंस जो कि प्रूव हो सकते हैं मेडिकल सर्टिफिकेट द्वारा, वे भी अपने मेडिकल सर्टिफिकेट को अपलोड कर सकते हैं ऑनलाइन में बुकिंग करते समय। साथ ही अपने आईडी कार्ड को भी अपलोड करना पड़ता है।
यहाँ पर ध्यान दे, अटेंडर कोई भी हो सकता है, कोई भी रिस्ट्रिक्शन उन लोगों के लिए नहीं है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात यह है कि जो भी आपने ऑनलाइन में बुकिंग की है उस टिकट यानी दर्शन टिकट को ज़रूर लेके आएँ, अपने आईडी कार्ड्स को लेके आएँ। साथ ही सारे सर्टिफिकेट ओरिजिनल जो भी आपने अपलोड किया है उसी सर्टिफिकेट को आपको TTD के एम्प्लॉयज़ को दिखाना पड़ता है। थोड़े भी डिस्ट्रैक्शन हो तो आपको अंदर आने नहीं दिया जाता है, तो इस बात का ध्यान ज़रूर रखें। अगर कोई भी आपके साथ सहायक नहीं है तो TTD के एम्प्लॉयज़ जो भगवान के सेवक होते हैं वे भी बहुत आपको हेल्प करते हैं। व्हील चेयर्स भी होती है, लगभग एक घंटे में आपको दर्शन भी बहुत अच्छे से कराया जाता है, बहुत ही शॉर्ट में आपका दर्शन भी हो जाता है और कोई भी परेशानी आपको नहीं होती है। बीच बीच में नाश्ता, चाय, कॉफी भी मिलता है, वॉशरूम की भी फैसिलिटी उपलब्ध है। ध्यान दें, सीनियर सिटीजन, PHYSICALLY CHALLENGED और मेडिकल कंडीशन वाले भक्तों के लिए एंट्री अलग है। NRI, ARMY डी और INFANTS darshan के लिए एंट्री अलग है। सीनियर सिटीजन, मेडिकल कंडीशन वाले भक्तों के लिए और PHYSICALLY CHALLENGED भक्तों के लिए जो भी आपने ऑनलाइन में टिकट बुक किया है उसी टिकट में आपको सारे डिटेल्स मिल जाएंगे, जैसे कि रिपोर्टिंग टाइम, कब आपको रिपोर्ट करना है और क्या-क्या जरूरी चीजें हैं जो आपको कैरी करनी है, तो आपको कोई भी परेशानी या कंफ्यूजन नहीं होगा। साथ ही लगेज काउंटर्स और मोबाइल काउंटर्स भी आपको इन एंट्री पॉइंट्स में मिल जाएंगे, तो आपको मोबाइल और लगेज को आप आसानी से इन काउंटर्स में सबमिट कर सकते हैं। याद रहे, NRIs, RV और INFANTS darshan वाले भक्तों के लिए लगभग 10 बजे मंदिर परिसर में आ जाना आवश्यक है। समय-समय पर टाइम बदलते रहता है, लेकिन अगर आप 10 बजे आ जाते हैं तो आपको एक क्लियर आइडिया आएगा कि क्या प्रोसीजर्स है जो आपको फॉलो करना है, क्योंकि आपको फॉर्म भी फिलअप करना पड़ता है, तो थोड़ा बहुत टाइम फॉर्म फिलिंग के लिए और चेकिंग के लिए जाता है। इसीलिए अगर आप 10 बजे सुबह आ सकते हैं मंदिर परिसर में तो ज़्यादा बेटर होगा। फिर भी अगर आपको कोई भी डाउट्स है तो संस्थान के तरफ से टोल फ्री नंबर्स और हेल्पलाइंस है जहां पर आप कांटेक्ट कर सकते हैं। आशा करती हूँ ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव रहा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और सब्सक्राइब बटन के पास में जो बेल आइकन है उसे दबाना ना भूलें, ताकि हमारे हर वीडियो की जानकारी आप तक पहुंचते रहे। ओम श्री वेंकटेश्वराय नमः।